सिर्फ इस बेसिस पर कि रेप का आरोप लगाने वाली लड़की ने शिकायतकर्ता लड़के से ही शादी कर ली है, क्या इस आधार पर उसके ऊपर लगाई गई FIR और Pocso Act को हटाया जा सकता है? दिल्ली हाई कोर्ट ने कुछ इसी तरह के मामले की सुनवाई की। दिल्ली हाई कोर्ट में जस्टिस सुधीर कुमार जैन ने Pocso Act के तहत एक FIR को दर्ज किया गया था, उसको रद्द करने से इनकार कर दिया, क्योंकि आरोपी और शिकायतकर्ता ने इस आधार पर इसे रद्द करने की मांग की थी कि उन्होंने अपने जो भी डिस्प्यूट थे, विवाद थे, उनको सुलझा लिया है और एक दूसरे से शादी कर ली है और उन्हें एक बेटा हुआ है। इतना सब कुछ होने के बावजूद भी जब कोर्ट ने इस FIR को रद्द करने से मना कर दिया और खारिज करते हुए ये कहा कि केवल फैक्ट ये है कि दोनों ने एक दूसरे से शादी कर ली है, जिसके बाद FIR को रद्द नहीं किया जाएगा। प्रेजेंट में FIR IPC के सेक्शन 376 और Pocso Act के सेक्शन 6 के तहत एक दंडनीय अपराध बनाता है, जो कि एक गंभीर तरह का अपराध है। सुप्रीम कोर्ट ने अपने बहुत सारे जजमेंट में ये कहा है कि IPC के सेक्शन 376 जो कि रेप के लिए लगाई जाती है, ऐसे अपराधों में समझौता नहीं किया जा सकता और सेक्शन 376 के तहत जो दंडनीय अपराध है उससे रिलेटेड जो FIR है, पार्टियों के बीच समझौता होने के आधार पर भी रद्द नहीं की जाएंगी। इस केस में लड़की ने 2020 में FIR दर्ज करवाई थी। उसने आरोप लगाया था कि वो जब 16 साल की थी तो आरोपी ने उसके साथ कई बार यौन संबंध बनाए थे, जिसके परिणाम स्वरूप वो गर्भवती हो गई थी। शिकायतकर्ता की ओर से जो वकील पेश हुए थे, उन्होंने बताया कि आरोपी के साथ उन्होंने जो भी मामला था सुलझा लिया है और इसी साल की शुरुआत में उन्होंने अपनी मर्जी से शादी भी कर ली है और ये शादी बिना किसी डर या दबाव के हुई है। उन्होंने कहा कि अब उनके ऊपर जो FIR लगाई गई है उसे रद्द कर देना चाहिए, क्योंकि अब दोनों पति पत्नी हैं। लेकिन दिल्ली हाई कोर्ट ने इस याचिका को खारिज किया और ये कहा कि जो शिकायतकर्ता लड़की है उसने CrPC के सेक्शन 164 के तहत ट्रायल कोर्ट में जब बयान दिए थे तो उसने बार-बार यही आरोप दोहराए थे कि उसके साथ उस व्यक्ति ने रेप किया था। इसलिए कोर्ट ने कहा कि सारे फैक्ट पर गंभीरता से सोचने के बाद इस याचिका की इजाजत नहीं दी जा सकती और IPC के सेक्शन 376 और Pocso Act के सेक्शन 6 के तहत FIR को रद्द नहीं किया जा सकता, बेशक ही उन दोनों के बीच में समझौता क्यों ना हो गया हो। वीडियो इन्फॉर्मेटिव है तो आप इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।